आज हम लोग वर्ण एवं ध्वनि से संबंधित जितने भी प्रश्न, ऑब्जेक्टिव प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसे कंपटीशन एग्जाम, बीएड तथा जितने भी हिंदी व्याकरण से संबंधित एग्जाम होते हैं, उसमें पूछे जाने वाले ऑब्जेक्टिव सवाल और उसके जवाब जानेंगे। पहला सवाल है, ध्वनि किसे कहते हैं? यह प्राय हमें पूछे जाते हैं इसे क्वेश्चन, ध्वनि किसे कहते हैं? ऑप्शन में है स्वर्ण को, या बोली को, या भाषा के लघुत्तम इकाई को, या गूंज को। जिसे स्वर्ण को ध्वनि नहीं कहते हैं, बोली को भी ध्वनि नहीं कहते हैं, बोली को तो भाषा कहते हैं, भाषा। तो इसका आंसर है आपका सी नंबर, भाषा की लघुत्तम इकाई को ध्वनि कहते हैं। जिसे कोई भी ध्वनि से भाषा उत्पन्न होता है, इसीलिए भाषा के लघुत्तम इकाई को हम लोग ध्वनि कहते हैं। तो इसका आंसर है आपका सी नंबर, भाषा की लघुत्तम इकाई को। दूसरा नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित अक्षर में कौन सा व्यंजन है? व्यंजन वर्ण, जिसे ये आपका सब ये स्वर्ण वर्ण है, ये भी ओ, ये भी, ये भी, तो व्यंजन वर्ण आता है डी, तो इसका आंसर है आपका चो, डी। तीसरा, निम्नलिखित अक्षर में कौन सा स्वर्ण है? तो स्वर्ण ओ से अंक तक, तो इसमें आपका ऑप्शन में आता है ई। चौथा नंबर, चौथा नंबर का प्रश्न है, नागरी वर्णमाला में कितने अक्षर है? यह प्रश्न आपको पूछ सकता है, नागरी वर्णमाला में कितने अक्षर है? तो इसका आपको आ जाएगा छियालीस। इसमें आप बहुत से ज़्यादातर सोचते हैं कि बावन, तो बावन इसका करेक्ट आंसर नहीं होगा, इसका आंसर होगा आपका छियालीस। पांचवा नंबर, ओ से मो तक के व्यंजन अक्षर को क्या कहते हैं? ओ से लेकर मो तक के व्यंजन अक्षर को क्या कहते हैं? तो इसका आंसर है आपका स्पष्ट। स्पष्ट कहते हैं ओ से लेकर मो तक के व्यंजन अक्षर का नाम स्पष्ट है। सो छठा नंबर है, यह र ल व कौन सा व्यंजन कहलाता है? तो यह कौन सा व्यंजन कहलाता है? तो इसका आंसर है आपका उससे उसन व्यंजन। सतवा नंबर, तालव्यस्य मुदंस दंतस्य ह में कौन सा व्यंजन कहलाता है? तो इसका आंसर है आपका उष्ण व्यंजन, उष्ण व्यंजन।
आठवां नंबर प्रश्न है, घ अक्षर व्यंजन के किस वर्ग में आता है? घ, क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग या तो वर्ग? तो आपका क में तो घ आता है, तो इसीलिए आपका क वर्ग में आता है। क को घ अंग, तो ये सब क वर्ग में आता है। नौ नंबर का प्रश्न है, जो अक्षर व्यंजन के किस वर्ग में आता है? जो चो छो जो, यानी कि चो वाला में आएगा तो इसमें होगा चो वर्ग। दसवां नंबर, अंग अक्षर व्यंजन के किस वर्ग में आता है? तो अंग को अंग अक्षर आपका अंग नहीं अढ़ा है, अढ़ा अक्षर को कौन सा वर्ग में आता है? तो इसका आंसर है आपका ट वर्ग, ट ठो ढ अढ़। ग्यारह नंबर, ग्यारह नंबर है, दो अक्षर व्यंजन के किस वर्ग में है? दो, तो थो दो धो का होगा तो तो दो, यानी सी नंबर तो वर्ग में। बारह, फ अक्षर व्यंजनों के किस वर्ग में है? तो ये आपका आ जाएगा पो फो भो, तो ये पो वर्ग में आता है। तेरह नंबर है, निम्नलिखित में से किसे वर्ण कहते हैं? ऑप्शन ए में है को ई ओ, बी में दो, सी में पो, ड में ह। किसे वर्ण कहते हैं? तो इसका आपका आंसर है ए नंबर, इसे वर्ण कहते हैं और इस सबको व्यंजन कहते हैं। व्यंजन, व्यंजन। चौदह नंबर, प्रत्येक व्यंजन वर्ण के पचवें अक्षर को क्या कहते हैं? प्रत्येक व्यंजन वर्ग के पचवें अक्षर को क्या कहते हैं? स्वर्ण कहते हैं या अनुनासिक या विसर्ग या डी में हल। तो इसका आंसर है आपका अनुनासिक, बी नंबर आंसर अनुनासिक कहते हैं। पंद्रह नंबर, निम्नलिखित में से अनुनासिक का चिन्ह कौन सा है? जिसे चंद्रबिंदु, निया, दंतन्य या रेप। तो पंद्रह का आंसर है आपका चंद्रबिंदु, ए नंबर। अनुनासिक का चिन्ह होता है ये अनुनासिक, इसे इसे आप अनुनासिक कह के पुकार सकते हैं, छोटा सा है ऐसे।
सोलह नंबर का प्रश्न है आपका, को ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? नीचे दिए गए उच्चारण स्थानों में से चुनकर सही उच्चारण स्थान दीजिए। जैसे को को आपका कंठ से उच्चारण होता है, को। दो, जैसे दंत, ऑप्शन ए में है दंत, यानी दांत से उच्चारण होता है, जैसे ताता बोलते हैं। बी में कंठ, जिसे कंठ से उच्चारण, तारू, जो तारू से उच्चारण होता है। ओष्ठ, जिसे आप ओष्ठ से उच्चारण करते हैं। जैसे कि हम लोग दंड, दंड मतलब जो दंड में जैसे तो थो दो, ये दंड से उच्चारण होता है। कंठ मतलब कंठ में जो को ओ आ, तो इसमें आपका होता है सोलह नंबर का आपका कंठ, आंसर होता है कंठ। बी नंबर आपका इसका राइट आंसर होता है। सत्रह नंबर, खो ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? को खो, तो यानी खो भी कंठ से ही उच्चारण होता है, तो इसका भी आंसर होगा कंठ। अट्ठारह नंबर में है ओ ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? इसे ओ, तो ओ भी कंठ से ही उच्चारण होता है, ओ को। इसमें आप पहले इसको जो अक्षर पूछेगा उसको आप उच्चारण करके देखते हैं, जैसे दोनों ओठ में सोट सट जाता है तो ओष्ठ होगा, तारू में सटेगा तो तारू, कंठ में सटेगा तो कंठ, मूर्धन्य तो मूर्धन्य। तो इस प्रकार आप सबको उच्चारण करके उसका उच्चारण का स्थान को आप पता लगा सकते हैं। जैसे उन्नीस नंबर का प्रश्न है, तो ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? तो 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 इसका आंसर है मूर्ध्या, सी नंबर। नो ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? नो, नो बोलते हैं यानी नाक से थोड़ा अच्छा है आता है, नो नाक में उच्चारण होगा तो इसका आंसर होगा नासिका। इक्कीस नंबर, इक्कीस नंबर का प्रश्न है, तो ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? तो तो आपका उच्चारण होता है दंड से, तो तो इसका आता है दंड। आपको यह पहले किस उच्चारण करके आपको धीरे से उच्चारण करके देखना होगा कि किस प्रकार से जीभ और मुंह का क्रिया कर रहे हैं, तो उसी प्रकार से आपका होगा। जैसे बाईस नंबर, थो ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? थो ध्वनि का उच्चारण स्थान है दंत, दंत। तेईस नंबर, दो ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? तो इसका भी स्थान है दंत।
चौबीस नंबर, हिंदी की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? हिंदी की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? अंग्रेजी से, बी में उर्दू से, संस्कृत से या स्वतः? तो आपको पता ही होगा कि हिंदी का जननी संस्कृत को कहा जाता है। संस्कृत से ही हिंदी शब्द और हिंदी भाषा की उत्पत्ति हुई। तो इसका आंसर है आपका सी नंबर संस्कृत। पच्चीस नंबर, नो ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? नो, नो आपका उच्चारण स्थान है नो, यानी नाक से, यानी कि आपका नासिका। अब छब्बीस नंबर, छब्बीस नंबर में है पो ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? पो, पो, तो आपको उच्चारण करके देखना होगा, जैसे कि पो, यानी दोनों ओठ पो बोलने से सट रहा है, दोनों ओठ जैसे पो, मो, तो सट रहा है, तो इसमें ओठों सट रहा है तो इसका होगा ओष्ठ, ओष्ठ यानी ओठ, दंत तो यानी दांत, तारू मतलब तारू सब, कंठ मतलब कंठ से, जिसको नासिका यानी नाक से उच्चारण सब। तो ये शब्द की कैटेगरी आता है कि कैसे उच्चारण हो रहा है उसे उसी शब्द में रखा जाता है। सत्ताईस का प्रश्न है फो ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? फो, तो इसका आंसर है आपका ओष्ठ। अट्ठाईस, बो ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? बो में आपका है ओष्ठ। भ ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? तो भ ध्वनि का उच्चारण स्थान है आपका ओष्ठ। जैसे य ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? य, य र ल व, तो यो का आपका होता है य, यह आपका तारू आंसर। इकतीस नंबर, रो ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? तो रो, यो रो लो रो, तो इसमें मूर्धन्य मुर्दा का। बत्तीस, लो ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? लो, य र लो, तो इसका आंसर है आपका मूर्ध्या। तैतीस, वो ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? वो, तो दंड प्लस ओष्ठ, सी नंबर। चौंतीस नंबर, चौंतीस नंबर में है सो ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? सो, सो यानी तारू में सट रहा है तो इसमें होगा तारू। पैंतीस, तालव्य ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? तालव्य मुदंस ह, तो आपका उच्चारण स्थान है मूर्ध्या, मूर्धा, मूर्धा है इसका उच्चारण स्थान। छत्तीस, स ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? तो इसका आंसर है आपका दंड। ह ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? तो इसका आंसर है आपका कंठ। य या आ, ओ या आ ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? ओ आ, तो इसका है कंठ। उ और सौ और दीर्घ उ का उच्चारण स्थान क्या है? तो इसका आंसर है आपका बी नंबर, ओष्ठ। चालीस, री ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? री, री का है आपका मुर्दा, मुर्दा। इकचालीस, हर्षई दीर्घई का उच्चारण स्थान क्या है? हर्षई दीर्घई का उच्चारण स्थान है आपका तारु। बयालीस, ए ऐ का ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? ए और ए का उच्चारण स्थान, तो इसमें दो है, जिसे कंठ प्लस तारु, इसमें कंठ भी होता है और तारु भी, पहले ए और मतलब ए, कंठ और तारु, ओ प्लस ओ ध्वनि का उच्चारण स्थान, इसमें दो है, ओ इसमें आपका कंठ प्लस ओष्ठ। या अंगा या नो म अ म पंच मच्छर ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? ये पंचो अक्षर का स्थान क्या है उच्चारण का? तो इसका आंसर है आपका सी, नासिका से होता है। उच्चारण स्थान पर विचार से निम्नलिखित में से कौन सा ध्वनि को क्या कहेंगे? तालव्य, कंठ्य, मूर्धन्य या दंत्य? तो इसका आंसर है आपका दंत्य, जैसे ताल दंतस्य, जिसे इसको हम लोग कहते हैं दंतस्य, मूर्धन्य और तालव्य। ये है आपका दंतस्य, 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 उसके बाद मूर्धन्य और तालव्य। छियालीस, उच्चारण के स्थान पर विचार से निम्नलिखित में से खो को क्या कहेंगे? खो, तो इसको हम लोग कहते हैं कंठस्य।
या कंठस्य। उच्चारण स्थान से विचार में निम्नलिखित में से छ को क्या कहेंगे? जो छ को हम लोग क्या कहेंगे? तो इसको तालवस्य छ। तारू से कहा जाता है, इसीलिए तालवस्य। अड़तालीस, उच्चारण स्थान के विचार में निम्नलिखित में से र को क्या कहेंगे? तो अड़तालीस का आंसर है आपका मूर्धन, मूर्धन्य। उनपचास, उच्चारण स्थान के विचार से निम्नलिखित में से फ को क्या कहेंगे? कंठस्य, तलवस्य, तल, दंत्यस्य, ओष्ठ्य। तो उनपचास का आपका आंसर है डी नंबर, दंतस्य। पचास, उच्चारण के स्थान पर विचार विचार से निम्नलिखित में से बो को क्या कहेंगे? ओष्ठ्य, दंत्य, कंठस्य, अनुनासिक। तो पचास का आंसर है आपको ए नंबर, ओष्ठ्य। इक्यावन, उच्चारण स्थान के विचार से निम्नलिखित में से पंचमाक्षर या इसको क्या कहेंगे? ये भी पढ़े थे जस्ट पहले, वह नासिका था, तो इसमें आपको क्या कहेंगे? आंसर इस प्रकार से देगा, ए में मूर्धन्य, बी में अंत्य, सी में ओष्ठ्य, डी में अनुनासिका। तो इसका भी आंसर अनुनासिका ही होगा, इससे भी पहले हम लोग पढ़े थे, अनुनासिका ही हुआ था। बावन, तो से नौ तक के वर्णों को क्या कहते हैं? जैसे तो, थो, धो दोनों तो वर्ग, इसमें आप ऑटोमेटिक तो आप जैसे तो से आता है तो तो वर्ग ही होगा। प से म तक के तो आप ये जान लेंगे, प वर्ग आएगा। भाषा किसे कहते हैं? सबसे पहले हम लोग पढ़े थे ध्वनि किसे कहते हैं। ध्वनि जो हम लोग पहला क्वेश्चन था, ध्वनि किसे कहते हैं? तो अक्षरों की लघुत्तम भाषा के लघुत्तम इकाई को हम लोग ध्वनि कहते हैं। अफवाह भाषा किसे कहते हैं? व्याकरण को, मनुष्य की बोली को या पुस्तक को, विकारों को प्रकट करने के माध्यम। तो इसका आंसर होगा आपका जो विकार है या विचार है, विचार लिखे या अपने भाव लिखे तो वह विचारों के प्रकट करने के माध्यम को भाषा कहते हैं। जिसे भाषा कहते हैं, भाषा के दो मुख्यतः दो भेद होते हैं, लिखित, मौखिक, और कहीं कहीं हम लोग संकेतिक भी देखते हैं, लिखा हुआ रहता है। तो मौखिक, लिखित और संकेतिक मुख्यतः तीन भी कहीं कहीं लिखा हुआ रहता है। लास्ट क्वेश्चन है हमारा, हमारी राष्ट्रीय भाषा क्या है? इसे सबको सही करना होगा, राष्ट्रीय भाषा हिंदी। तो ये थे हमारा पचपन क्वेश्चन जो कि आपको वर्ण एवं ध्वनि से संबंधित जितने भी प्रश्न पूछे जाएंगे उसमें से कुछ प्रश्न इसमें आ सकते हैं। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव प्रश्न के साथ मिलते हैं अगले वीडियो पे।